नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। खबरों की खोज कहां-कहां तक पहुंच रही है अब आपको दिखाई ही दे रहा है। हर जगह चर्चा है कि सबसे बड़ी खबर भाजपा, भाजपा के प्रवक्ता द्वारा फैलाई गई नफरत है और इसने देश ही नहीं पूरी दुनिया में और खास तौर से अरब देशों में हमारे जो रिश्ते चल रहे हैं उनमें बहुत बड़ी दरार पैदा की है। और शायद ऐसा पहली बार हुआ है कि इन तमाम देशों ने भारत के राजदूतों को बुलाकर साफ-साफ कहा कि उन्हें बहुत दिक्कत है जिस तरह से भारत में इस्लामोफोबिक यानी इस्लाम के प्रति नफरत, मुसलमानों के प्रति नफरत फैलाई जा रही है और फैलाने वाले सीधे-सीधे भाजपा के प्रवक्ता हैं। यहां पर बात सिर्फ दो प्रवक्ताओं की नहीं है, सिर्फ Nupur Sharma या naveen jindal की नहीं है, जिनसे भाजपा ने कुछ समय के लिए, जी हां ध्यान दीजिए, कुछ समय के लिए ही पल्ला झाड़ा है। यहां पर जब मैं आपसे कह रही हूं कि यह एक फेस सेविंग एक्सरसाइज है, कुछ दिनों की एक्सरसाइज है, मेरे पास पर्याप्त सबूत है ऐसा कहने के लिए और इसमें मुहर लगाती है Nupur Sharma की ये बातें। इससे एक बात बहुत साफ हो जाती है कि जो कुछ भी हुआ, जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की भदपिटी, वहां पर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव को बुलाकर अरब देशों ने साफ-साफ कहा कि यह नफरत नहीं चलाई जा सकती। सब कुछ होने के बाद यह महिला साफ-साफ कैमरे पर बोल रही है, बोलने का साहस कर रही है कि पूरी की पूरी पार्टी उनके साथ खड़ी हुई है। यहां ध्यान दीजिए कि यह मामूली प्रवक्ता नहीं है, खुद देश के प्रधानमंत्री इन्हें फॉलो करते हैं ट्विटर पे, और तब से लेकर आज तक एक शब्द भी भारत के प्रधानमंत्री ने, भारत के गृह मंत्री ने, भारत के विदेश मंत्री ने, किसी ने भी इस पूरे एपिसोड पर एक शब्द नहीं कहा।
So the senior leadership, be it the Prime Minister's office, the Honorable Home Minister's office, be it the party president's office, they're all rallying behind me.
Bhajpa की तरफ से जो बयान जारी हुआ है, जो स्पष्टीकरण दिया गया है इन देशों को, चाहे वो कतर हो, चाहे वो कुवैत हो या ईरान हो, हर जगह जो हंगामा है, जो बायकॉट का पूरा का पूरा कॉल दिया गया है कि भारतीय तमाम सामानों का हम बायकॉट करेंगे, इन सब मामलों में भाजपा की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से उसके मुखिया पूरी तरह से खामोशी साधे हुए हैं। एक राहत की बात ये कि जब Nupur Sharma का यह इंटरव्यू जो opindia को उन्होंने दिया, यह सामने आया, उसमें सीपीएम सामने आई और उसने सीधे-सीधे सवाल किया, जो ट्वीट आपको इस समय स्क्रीन पे दिख रहा है, कि आखिर ये इम्प्यूनिटी कैसी है, कौन लोग हैं, क्योंकि यहाँ पर Nupur Sharma, जिन्होंने देश का नाम दुनिया भर में बदनाम किया, वह खुलेआम गृह मंत्री का नाम ले रही हैं, प्रधानमंत्री का नाम ले रही हैं, देवेंद्र फडणवीस का नाम ले रही हैं। सीपीएम बहुत गहरे सवाल अपने इस वक्तव्य के जरिए उठा रही है। इस पूरे प्रकरण में बहुत अहम भूमिका निभाई ऑल्ट न्यूज़ के मोहम्मद जुबैर ने। उन्होंने ही timesnow में जो Nupur Sharma ने जहर उगला था, उस बाइट को रिट्वीट किया। वह कहते हैं, इस तरह की नफरत फैलाने का काम जब स्टूडियो में एंकर कर रहे हैं तो हेट मॉन्गर्स का क्या काम रह गया है। और वह सीधा-सीधा सवाल उठाते हैं कि यह मीडिया घराने आखिर इस तरह की नफरत को कैसे फैला रहे हैं और समाज में क्यों इतना विद्वेष फैलाने की अनुमति तमाम मीडिया घराने दे रहे हैं। बहुत ही बुनियादी सा सवाल मोहम्मद जुबैर ने उठाया और वह लगातार एक के बाद एक अभी तक मीडिया में ये जो नफरती एजेंडा है, जो हेट मॉन्गर्स हैं, जिन्हें भाजपा आज की तारीख में फ्रिंज एलिमेंट यानी हाशिए पे खड़े हुए लोग, मुख्य वाले लोग नहीं कह रही है, उन पर निशाना साध रहे हैं बहुत ही दिलेरी के साथ। और शायद यही वजह है कि तमाम लोग नाम ले लेकर जुबैर के खिलाफ अभियान छेड़ रहे हैं। हमने देखा Nupur Sharma खुलेआम कहती हैं कि सिर्फ मोहम्मद जुबैर के इस तरह से सोशल मीडिया पर उनके बयान को डालने के बाद उन्हें खतरा हो गया, उनके परिजनों को खतरा हो गया। और तो और इस भीड़ में यतीनानंद फिर से कूदते हैं और वह वीडियो जारी करके कहते हैं कि इस शख्स के खिलाफ यानी मोहम्मद जुबैर के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए क्योंकि ये हिंदुओं को तंग कर रहा है।
एक जुबैर नाम का एक जिहादी है, जुबैर अल्ट न्यूज करके कोई न्यूज की न्यूज की वो कोई पोर्टल वगैरह चलाता है। जितने भी हिंदूवादियों को प्रॉब्लम करवा रहा है ये जुबैर करवा रहा है।
आइए थोड़ी बात क्रोनोलॉजी की कर लें, क्योंकि अक्सर क्रोनोलॉजी पर बहुत कुछ दांव पे लगा रहता है। अब आपको जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है उसके मुताबिक 27 मई को भाजपा की राष्ट्रीय जो प्रवक्ता हैं Nupur Sharma, वह timesnow में नविका कुमार जो एंकर हैं, उनके समक्ष एक आपत्तिजनक बयान देती हैं, जिसमें वह मोहम्मद साहब और उनकी पत्नी को लेकर बहुत ही अश्लील ढंग से बातचीत करती हैं। उसके बाद मोहम्मद जुबैर इस वीडियो को, ये इस बाइट को सोशल मीडिया पे रखते हैं और बहुत गंभीर सवाल उठाते हैं। इसके बाद Nupur Sharma ट्वीट करती हैं, दिल्ली पुलिस को टैग करती हैं और वह कहती हैं कि मोहम्मद जुबैर के इस ट्वीट की वजह से उनको, उनके परिवार वालों को जान का खतरा है। एक जून, भाजपा के जो प्रवक्ता हैं naveen jindal, वह ट्वीट करते हैं और इसमें भी वह इस्लाम को निशाने पे लेते हैं, मोहम्मद साहब को निशाने पे लेते हैं, अभद्र बातें कहते हैं। इसके बाद तीन जून को उत्तर प्रदेश के कानपुर में बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक तनाव पैदा होता है। इस दौरान उत्तर प्रदेश पुलिस 1500 लोगों को के खिलाफ मामला दर्ज करती है। गिरफ्तारी 36 लोगों की होती है और इन 36 लोगों को 14 दिन की जुडिशियल रिमांड पर भेज दिया जाता है। उत्तर प्रदेश पुलिस Nupur Sharma के बयान पर कोई मामला दर्ज नहीं करती है। 4 जून को ओमान में जो ग्रैंड मुफ्ती हैं वहां के अहमद बिन हामिद, वह सीधे-सीधे इस बयान पर गहरी आपत्ति जताते हैं और इसके बाद पूरा का पूरा माहौल भारत के खिलाफ बनना शुरू होता है। एक के बाद एक तमाम देश जो आपको स्क्रीन पे इस समय दिखाई दे रहे हैं, वे एक स्वर में बोलते हैं कि भारत में ये जो पूरी की पूरी बयानबाजी है यह इस्लामोफोबिक है। 5 जून को जब मामला गंभीर हो जाता है, राजदूत समन किए जाते हैं, उसके बाद भाजपा, उसमें भी कोई बड़ा नेता नहीं, भाजपा एक बयान जारी करती है और वह कहती है कि उसका तमाम धर्मों के प्रति समान रुख है, वह किसी के प्रति भी कोई भेदभाव नहीं करती। अब आप देखिए कि सबसे दिलचस्प बात यह है, यह सब कुछ भारत को निशाने पर लेकर हो रहा है। भारत के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय मंच पर इतने बड़े पैमाने पर चीजें ट्रेंड कर रही हैं, भारत के सामान को बायकॉट करने की अपील की जा रही है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुप रहते हैं और इसकी वजह शायद ही कोई बता पाए। शायद इसकी सबसे बड़ी वजह है कि Nupur Sharma हो या naveen jindal या तमाम और लोग जो नफरत फैला रहे हैं, दरअसल ये भाजपा की रणनीति पर ही चल रहे हैं और शायद इनके खिलाफ खुलकर बोलना यानी अपने बहुत ख़ास लोगों के खिलाफ खुलकर बोलना है। इसलिए मामला लगातार पेचीदा होता जा रहा है। आइए कुछ तथ्यों पे फटाफट नज़र दौड़ाते हैं। यह तथ्य आपके लिए, हमारे लिए, पूरे देश के लिए जानने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि इससे पता चलता है कि जो लोग या जो राजनीति मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाती है, दरअसल वह देश के खिलाफ नफरत फैला रही है। क्योंकि आज की तारीख में भारत से विदेशों में रहने वालों की तादाद बहुत अच्छी खासी है। संयुक्त राष्ट्र संघ के हिसाब से इंडियन इमिग्रेंट पॉपुलेशन 2018 तक करीब तीन करोड़ बीस लाख थे, यानी तीन करोड़ बीस लाख भारतीय विदेशों में रहते हैं। और इनमें से करीब पंद्रह मिलियन यानी एक करोड़ पचास लाख लोग भारतीय लोग इस्लामी देशों में रहते हैं। और ये सारे के सारे लोग भारत की अर्थव्यवस्था में बड़े पैमाने पर योगदान करते हैं। 2018 के जो सरकारी आंकड़े हैं, उसका जो हिसाब है, उसके मुताबिक तीन सालों में विदेशों में रहने वाले भारतीय 248 बिलियन एक साल में जो इनवर्ट रिमिटेंस होता है उसके रूप में देते हैं। और इसमें से तीन लाख करोड़ रुपए अकेले इस्लामी देशों से आते हैं। भारत का जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है सिर्फ चार इस्लामी देशों में वह 40 बिलियन अमरीकी डॉलर है। अब आप देखिए कि ये जो सारा का सारा हिसाब किताब है वह इस तरह से फैला हुआ है जिसको अगर नुकसान पहुंचे, अगर भारतीय उत्पादों का वहां पर बायकॉट शुरू हो जाए, भारतीय कंपनियों का बायकॉट शुरू हो जाए, और और तो और जिसे लेकर यहाँ पर उग्र हिंदुत्व ब्रिगेड लगातार बोलती है कि मुसलमानों का बायकॉट शुरू करना चाहिए, उनका इकोनॉमिक बायकॉट होना चाहिए। अगर इन इस्लामिक देशों में जो भारतीय नागरिक हैं उन्हें भारत वापस भेजने की प्रक्रिया शुरू हो जाए तो भारत में त्राही त्राही हो जाएगी। ये जो तथ्य हैं इनके बारे में, ये जो उन्मादी भीड़ है, ये जो हेट मॉन्गर्स हैं, ये बहुत जानबूझकर लोगों का दिमाग जाने नहीं देते, क्योंकि उन्हें लगता है कि वोट की राजनीति के लिए इस तरह की नफरत फैलाना उनका जन्मसिद्ध अधिकार है। यह करते हुए वे खुलेआम देश के कॉन्स्टिट्यूशन की ही नहीं, देश की इज्जत के साथ भी खिलवाड़ करते हैं। हम सब जानते हैं कि इतने बड़े पैमाने पर बेइज्जती होने के बाद भी जो नफ़रती एजेंट हैं, जो हेट मॉन्गर्स हैं, वह नफ़रत करना नहीं छोड़ेंगे। नफ़रत उनका बुनियादी स्वरूप है और शायद आपके व्हाट्सएप तक भी ये सारी लिस्ट पहुँची हो जो ये जो उग्र हिंदुत्व वाली ब्रिगेड है वह फैला रही है। वह कह रही है कि अरबों के साथ बिजनेस नहीं करना चाहिए, दुबई नहीं जाना चाहिए। और तो और वह यह सूची भी जारी कर रहे हैं कि किस किस एयरलाइंस का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बायकॉट किया जाना चाहिए। अब यह लिस्ट इतनी लंबी है कि इसे साझा करने की ज़रूरत नहीं, और मुझे पूरा भरोसा है देश की व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर कि आप तक ये सारे नफरती एजेंट वाले संदेश पहुंचे होंगे। लेकिन ज़रा दिमाग पर जोर डालिए। भारत जो तेल लेता है वह इन देशों से बड़ी संख्या में लेता है। बहुत बड़ा चंक तेल का इन्हीं देशों से आता है। भारत की जो टॉप कॉरपोरेट कंपनियां हैं उनका बिजनेस इन्हीं देशों से चल रहा है। ऐसे में हमें आपको ये ज़रूर कह सकते हैं कि इसे आगे नहीं बढ़ाना है, लेकिन हम जानते हैं कि अर्थव्यवस्था का या अंतर्राष्ट्रीय रिश्तों का इस तरह से कट ऑफ करना मोदी सरकार के लिए भी संभव नहीं है। इसीलिए दिखावे के लिए ही सही वह बैकफुट पर गई है, उसने एक कदम पीछे खींचा है। इसी के साथ दो और खबरें जो बहुत विचलित करती हैं। बदायूं में एक मुस्लिम युवक के साथ जिस तरह से पुलिस ने बर्बर व्यवहार किया, इससे बड़े पैमाने पर लोगों में नाराज़गी है। जो वीडियो आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, उस नौजवान का जो तड़प रहा है स्ट्रेचर पर, उसे जिस तरह से इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए गए, यह भारतीय लोकतंत्र का एक बड़ा चेहरा है। वहीं दूसरी खबर है बिहार के समस्तीपुर जिले से। यह दर्दनाक फोटो, जहां आर्थिक तंगी से तंग आकर, परेशान होकर, जूझकर पूरा परिवार आत्महत्या कर लेता है। पति, पत्नी और माँ, दोनों बच्चे, वे आत्महत्या कर लेते हैं, घर ही में फांसी पर झूल जाते हैं। भारत, असली भारत किस तरह से मर मर के जीने को मजबूर है, किस तरह से विकास का जो पूरा ढिंढोरा हमारे इर्द गिर्द बजाया जा रहा है, उसकी हकीकत क्या है, यह तस्वीर बता रही है। और यह तस्वीर यह भी बता रही है कि जब हम और आप आंकड़े पढ़ते हैं कि इतने फीसदी लोग गरीब हैं, इतने फीसदी लोगों के पास खाने को नहीं, इतने फीसदी मजदूरों के पास दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार से अधिक की नौकरी नहीं, कमाई नहीं, तब हमें चेहरे नहीं दिखाई देते।
अभी जो centre for science and environment का अध्ययन है, जिसने बताया है कि देश के इकहत्तर फीसदी सेवेंटी वन परसेंट भारतीयों के पास एक टाइम भरपूर स्वस्थ खाना खाने के पैसे नहीं हैं। जो भुखमरी और गरीबी का आलम है, शायद उस पर ध्यान हम आप बतौर भारतीय नागरिक दें और मजबूर करें कि हमारी सरकारें नफ़रती एजेंडे के बजाय देश के बारे में सोचें और देश प्रेम के बारे में बात करें। शुक्रिया।